सोचिए, आपको अपने शहर में अपने खुद के मेहनत से बनाए घर में हर रात डर कर सोना पड़े। सोचिए, जीवन भर के मेहनत से बनाए घर को अचानक एक रात आपको छोड़कर हमेशा के लिए जाना पड़े। सोचिए अगर आपको अपने ही देश में रिफ्यूजी बनकर रहना पड़े। सोचिए अगर आपको तीन विकल्प दिया जाए, पहला आप इस्लाम स्वीकार करो या अपने घर को छोड़कर चले जाओ या मर जाओ, तो आप क्या करेंगे? फर्ज कीजिए कि आप सोए हैं और आपके मोहल्ले के मस्जिदों से नारे लगाए जाएं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, हिंदुओं के औरतों के साथ और पुरुषों के बिना, तो आप क्या करेंगे? अगर मस्जिदों के स्पीकर से यह फतवा निकाला जाए कि Kashmir Hindu पुरुष महिलाओं को छोड़ कश्मीर छोड़ दे, तो आप क्या करेंगे? क्या करेंगे आप जब आपके सामने किसी महिला को बीच से चीर दिया जाए, क्योंकि उसकी गलती यह है कि वो एक हिंदू है? हम और आप बस यह सब सोच सकते हैं, लेकिन तीन दशक पहले इसी देश के एक हिस्से में हिंदुओं का नरसंहार किया गया और पूरा देश आंख और मुंह पर पट्टी बांधकर बैठा रहा। आज से बत्तीस साल पहले लगभग पांच लाख से अधिक कश्मीरी हिंदुओं के साथ जो नृशंसता हुई, उसके बारे में किसी ने बात तक नहीं की। हजारों कश्मीरी हिंदुओं के नरसंहार और लाखों कश्मीरी हिंदुओं के पलायन पर यह देश आज तक चुप रहा। उन लाखों कश्मीरी पंडितों को अपने ही देश में रिफ्यूजी बनकर रहना पड़ा और हम लोगों को पता भी नहीं था कि उन लाखों बदनसीबों के साथ बत्तीस साल पहले उस रात हुआ क्या था। मैं इस वीडियो में the Kashmir files film का रिव्यू नहीं करूंगा, क्योंकि इस फिल्म को किसी के भी रिव्यू की जरूरत नहीं है। थिएटर से निकल रहे लोगों की आंखों में जो आंसू है वो इस फिल्म की सफलता और सार्थकता को दर्शाता है। हाँ, इतना जरूर बोलूंगा कि इस फिल्म को देखिए जरूर और थिएटर में जाकर देखिए, क्योंकि भविष्य के लिए यह एक सीख है। यह फिल्म इस देश का सच्चाई है कि कैसे हिंदुओं की पीड़ा को किसी ने नहीं समझा, न राजनीतिक दलों ने, न इस देश के माननीय न्यायालय ने, न ही इस देश के कानून ने, न ही इस देश के सरकार ने और न ही हमने। सब के सब कायरों की तरह सच्चाई से मुंह छुपाते रहें और गंगा जमुना वाला भ्रामक जुमला गाते रहें। कश्मीर में जो बत्तीस साल पहले कश्मीरी हिंदुओं के साथ हुआ था, उस पर किसी ने भी उनका साथ नहीं दिया। फिर भी उन बेबस हिंदुओं ने हथियार नहीं उठाए, बल्कि ज्यादातर कश्मीरी हिंदुओं ने विश्व में अपनी पहचान बनाई। आज बड़े-बड़े पदों पर विश्व भर में वो काम कर रहे हैं, लेकिन आज भी लाखों Kashmiri Hindu दिल्ली और कई राज्य में रिफ्यूजी जैसा जीवन जी रहे हैं।
बत्तीस साल पहले जिनका अपना घर हुआ करता था, आज वो टेंट में रहने को मजबूर हैं। पता नहीं कितने लोग इन बत्तीस सालों में बस घर जाने की आशा में मृत्यु को प्राप्त हो गए। पता नहीं कितने लोग इस आस में मृत्यु को प्राप्त हो गए कि उनके साथ हुए इस धार्मिक भेदभाव के खिलाफ न्याय मिलेगा। न्याय तो छोड़िए, एक व्यक्ति को इस देश के सड़ी हुई न्याय व्यवस्था ने सजा नहीं दी। स्वतः संज्ञान लेने के लिए मशहूर भारत के न्यायालय ने कश्मीरी पंडितों के हुए नरसंहार पर सुनवाई करने से मना कर दिया था। मध्यरात्रि में आतंकियों के लिए कोर्ट के दरवाजे खोलने वाले कश्मीरी हिंदुओं के लिए शुतुरमुर्ग बने रहे। शर्म आनी चाहिए इस देश में जो लोग न्याय व्यवस्था से जुड़े हुए हैं। The Kashmir files वो लोग कतई न देखे जिन्हें सच्चाई देखने की हिम्मत नहीं है। यह फिल्म वो लोग न देखे जो गंगा जमुना तहजीब वाला घटिया गाना गाते हैं। यह फिल्म वो लोग न देखे जिन्हें सेकुलर वाला गंभीर बीमारी लगा हुआ है। यह फिल्म वो लोग बिल्कुल न देखे जिन्हें हिंदू होने पर शर्म होता है। यह फिल्म वो लोग न देखे जो पहले से ही सोच कर बैठे हैं कि यह एक प्रोपेगेंडा है। 19 जनवरी 1990 को जो कश्मीरी हिंदुओं के साथ हुआ उसके जिम्मेदार हम और आप भी हैं, क्योंकि 32 सालों तक हम कायर बनकर चुप रहे और उसी का परिणाम बंगाल, कैराना, मुजफ्फरनगर, दिल्ली दंगे और केरल में हो रहे हिंदुओं के साथ अमानवीय व्यवहार है। वो तो दौर बदल गया था और 2014 के बाद इस देश के हिंदुओं ने अपने वोट का अहमियत समझाया, इस वजह से कोई बड़ा हादसा नहीं हो पाया और जिन चंद जगहों पर यह सब हुआ उसके खिलाफ डटकर पूरा समाज खड़ा हुआ। लेकिन सवाल अभी भी वही है कि कब कश्मीरी हिंदुओं को न्याय मिलेगा, कब उन्हें वापस उनके घर जाने का मौका मिलेगा, कब उन लोगों को सजा होगा जिन्होंने खुलेआम धर्म के नाम पर कश्मीरी पंडितों के साथ यह कुकृत्य किया था। और यह सीख हमारे लिए भी है कि कोई भी सरकार या प्रशासन हमारी सुरक्षा नहीं कर सकती। हमें खुद इतना सशक्त बनना पड़ेगा कि हम अपनी आवाज़ बुलंद कर पाएं। आज the Kashmir files को तमाम विरोध के बाद भी अद्भुत सफलता मिली है। बिना किसी प्रमोशन के बाद भी लोग बड़ी संख्या में सिनेमा हॉल तक पहुंच रहे हैं। यह दर्शाता है कि दौर बदल चुका है। जिस फिल्म को भ्रामक प्रोपेगेंडा फैलाकर दबाने की कोशिश हुई, उसी फिल्म का लोग टिकट मुफ्त में बांट रहे हैं। यह स्पष्ट होता है कि यह समय राष्ट्रवादियों का है, यह समय सनातन संस्कृति पर विश्वास रखने वालों का है, यह समय भारत की असली विरासत को इज्जत देने वालों का है। अंत में अगर आपने अभी तक the Kashmir files नहीं देखी है तो जाइए देखिए, क्योंकि भविष्य के लिए यह फिल्म एक सीख है। तमाम उन लोगों के लिए जिन्हें अपने संस्कृति से प्यार है, तमाम उन लोगों के लिए जिन्हें अपने राष्ट्र से प्यार है। बहुत बहुत धन्यवाद।